दिल थाम के बैठे, अब हम देखने जा रहे हैं इस मास्क का लाइव रिजल्ट। वो कहते हैं ना, what you put on your skin you put in your body, यानी जो भी चीज आप अपनी स्किन पे अप्लाई करते हैं वो अल्टीमेटली आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब हो ही जाती है। तो हमें एक ऐसी Glass Skin चाहिए जिसमें स्किन आपकी फ्लॉलेस हो, लेकिन हमें केमिकल्स नहीं चाहिए। तो करना क्या है? करना कुछ नहीं है, आपको सिर्फ ये 7 डेज चैलेंज एक्सेप्ट करना है। इसमें मैं आपको एक ऐसा मास्क बताऊंगी जो कि नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है। It's perfectly safe to use on your skin and it's perfectly safe to eat as well. 7 दिन आपके और गारंटी मेरी। तो without wasting any time, let's see what's all needs to be done.
एक चम्मच Besan ले लें। Besan आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, acne को कंट्रोल करता है और स्किन को टाइट करता है। इसके बाद इसमें आपको लेमन ज़ीस्ट यानी लीमू को इस तरीके से छील के डालना है। लीमू vitamin c का एक बेहतरीन सोर्स है जो कि आपके डार्क स्पॉट्स को कम करता है। 1 tablespoon of aloe vera gel. Aloe vera gel आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है और नरम करता है। इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करें। हल्दी एक नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट है जो आपकी स्किन को साफ, ताज़ा और चमकदार बनाती है। विटामिन ई के 2 कैप्सूल्स को काट कर इसमें ऐड कर लें जो कि आपकी स्किन को एंटी एजिंग इफेक्ट देगा। इसको अच्छे से मिक्स करें और एक थिक सा पेस्ट बना लें। यहाँ पे आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि किस तरीके की कंसिस्टेंसी बनी है। तो जी ये मास्क बन के रेडी है। अब देखते हैं इसको लगाना कैसे है। स्टेप 1 में अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लें और उसके बाद एक पतली यानी थिन कोट अपने फेस पे लगाएं। अगर कहीं डार्क स्पॉट्स हैं या पुरानी acne के मार्क्स हैं तो वहाँ पे इसको ज़रूर अप्लाई करें। क्योंकि ये थिन कोट है इसलिए ये जल्दी से सूख जाएगा। इसको सूखने के बाद आप इसमें दोबारा दूसरी कोट अप्लाई करें। इसको अच्छी तरीके से ड्राई होने दें। जब आपको लगे कि ये ड्राई हो गया है तो उसे सादे पानी से वॉश कर लें। कोई भी सोप या फेस वॉश का इस्तेमाल ना करें। फेस वॉश के बाद हम बढ़ते हैं एक इम्पॉर्टेंट स्टेप की जानिब। प्लीज़ ये स्टेप मिस मत कीजिएगा। इस स्टेप के लिए आपको चाहिए कोकोनट ऑयल और लेमन। आप देख सकते हैं कनाडा में लेमन कितने बड़े आते हैं। खैर हमें तो 2 से 3 कतरे ही चाहिए। तो जी थोड़ा सा कोकोनट ऑयल अपने हाथों में ले लें और उसके साथ 2 से 3 कतरे लेमन के जूस के ले लें। अच्छे से इसको अपने हाथों में रब करें ताकि ये हीटअप हो जाए और इसे अपने फेस पे लगाएं। फेस पे लगाकर इसको इस तरीके से ऊपर की तरफ मसाज करें। तकरीबन 4 से 5 मिनट अच्छे से इसको अपने नेक पे, फेस पे और अपने हाथों पे मसाज करें। इसको लगाकर थोड़े घंटों के लिए आराम से छोड़ दें। मैं इसको यूजुअली रात में लगाती हूँ ताकि इसको लगाने के बाद आप आराम से सो जाएं और सुबह उठ के इसका मैजिक देखें।
दिल थाम के बैठे, अब हम देखने जा रहे हैं इस मास्क का लाइव रिजल्ट। तो जी अगला दिन हो गया है। जब सुबह मैंने अपना फेस मिरर में देखा तो I was in love with it. आप लोग देख सकते हैं ये कितना शाइनी हो गया है, कितनी flawless glass skin इफेक्ट दे रहा है। अब कुछ लोग कहेंगे कि आपने हाइलाइटर लगाया होगा, तो जी चेक करा लेते हैं आपको। ये रही कॉटन, अगर हाइलाइटर होगा तो निकलेगा ऑब्वियसली। तो लेट्स सी इसमें होता है कि नहीं। ये देखिए,
कहीं भी हाइलाइटर नहीं है, ये नेचुरल ग्लो है जो कि हमारे कल के मास्क से आया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो उसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सेवन डेज तक ये रेमेडी अप्लाई करें और नीचे कमेंट्स में आके जरूर मेंशन करिएगा कि आपकी स्किन कैसे फ्लॉलेस हो गई। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.